तो दोस्तों, अगर आपके घर में भी एंड्रॉयड tv होगा तो आप भी ये चाहते होंगे कि हमारे mobile से हमारा tv जो है इजी कैसे connect हो जाए। आप देख सकते हैं मेरे mobile में जिस तरह से ये फिगर आ रहा है उस तरह से मेरे tv में इस तरह का वो चल रहा है। अगर मैं इसे स्लाइड करता हूँ तो ऑटोमेटिक देख सकते हैं आप यहाँ पर भी स्लाइड हो रहा है बहुत ही आसानी से। तो बहुत ही मज़ा आता है अगर हम यहाँ पर कोई फ़ोटोज़ वगैरह या वीडियो वगैरह चलाते हैं mobile में तो ये ऑटोमेटिक tv में ही चलेगा। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम जानेंगे कि ये कैसे होता है बहुत ही आसानी से। तो दोस्तों आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमने अपने tv को mobile से डिस्कनेक्ट कर दिया है पूरी तरीके से। अब देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी स्लाइड काम नहीं कर रही है। तो सिंपली फ्रेंड सबसे पहले आपको करना क्या होगा, जो मैं आपको बहुत यूनिक बात बता रहा हूँ। सिंपली फ्रेंड आपको करना क्या होगा कि आपने जो अपने mobile में जो वाईफाई जिस जिससे भी आपने connect कर रखा है अपने वाईफाई को, उसी वाईफाई से आपको सेम आपको अपने tv को भी connect करके रखना है। ध्यान दीजिए, जिस वाईफाई से आपने अपने mobile को connect कर रखा है उसी वाईफाई से आप अपने tv को भी connect कर लेंगे बहुत ही आसानी से। अब जैसे ही फ्रेंड connect हो जाएगा उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पर एक छोटी सी चीज़ करनी है, बहुत ही सिंपल प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूँ, वीडियो ज़्यादा लंबा बिल्कुल भी नहीं करूँगा। सिंपली फ्रेंड आपको करना क्या होगा, देख सकते हैं यहाँ पर वाईफाई जो है connect आ रहा है, यहाँ पे वाईफाई जो है connect है मेरा। और फ़ोन में भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ थोड़ा सा, फ़ोन में भी मेरा जो वाईफाई है वो connect है दोस्तों। ये देख सकते हैं मेरे हाथ में जो फ़ोन है ये भी जो है वाईफाई देख सकते हैं यहाँ पर connect है। मैं दूसरे फ़ोन से इसको connect कर रखा हूँ। उसके बाद फ्रेंड आपको करना क्या होगा सिंपली कि आपको अपने रिमोट से जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद फ्रेंड आपको सिंपली यहाँ पर रिमोट एसेसरीज में आपको जाना है। इसके बाद सॉरी रिमोट एसेसरीज में नहीं, डिवाइस प्रेफरेंस में आपको जाना है। डिवाइस प्रेफरेंस में जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर फ्रेंड यहाँ पर यहाँ पर आ रहा है क्रोम कास्ट बिल्ट इन, यानी आपको यहाँ पर टिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर let other control your cast media आएगा, नीचे में ओपन सोर्स लाइसेंस है, ये सब आपको छोड़ देना है। Let other control your cast media पर आपको टैप करना है। अब यहाँ पे जो फ्रेंड आ रहा है notification always while casting never, तो इसको फ्रेंड आपको ऑलवेज कर देना है। ऑलवेज में जाके इसको टिक आउट कर देना है। अब उसके बाद फ्रेंड यहाँ से आपका काम जो है ख़त्म हो चुका है। अब उसके बाद फ्रेंड आपको करना क्या होगा, ये जो फ़ोन है जो connect है उसी वाईफाई से, ये अपने हाथ में लेना है। अब इसके फ्रेंड सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद फ्रेंड आपको यहाँ पर टैप कर लेना है सर्च बार में। उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है फ्रेंड कास्ट। ये देख सकते हैं मैंने यहाँ पर कास्ट पहले से वो कर रखा था, यहाँ पर आ गया। अब यहाँ फ्रेंड बहुत सारा ऑप्शन आएगा, यहाँ पर आपको टैप करना है screen cast के ऊपर में। अब देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पर screen cast आया। अब यहाँ पर दो तीन ऑप्शन है, यहाँ पर आपको करना है सर्च फॉर डिस्प्ले डिवाइस।
यहाँ फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे डिस्प्ले डिवाइस जो है सर्च कर रहा है। यहाँ पर जो मेरा tv जो है लिविंग रूम tv यहाँ पर रिसेंट जो है आ गया, इसे हम यहाँ पर टैप कर देंगे आसानी से। अब उसके बाद फ्रेंड यहाँ पर देखिए कैंसिल और स्टार्ट नाउ, मैं यहाँ पर स्टार्ट नाउ जैसे टैप करता हूँ, ये देख सकते हैं फ्रेंड मेरा जो tv है आपके सामने मैं लाइव आपको दिखा रहा हूँ कि मेरे फ़ोन से connect हो चुका है। अब यहाँ पर जो भी हम करेंगे, यहाँ पर अगर यूट्यूब देखेंगे, चाहे फ़ोटोज़ देखेंगे, चाहे mobile की वीडियोज़ देखेंगे, वो सारा फ्रेंड यहाँ पर tv में आसानी से आएगा। तो कुछ इस तरीके से फ्रेंड आप अपने tv को अपने mobile से, mobile को tv से connect कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। वीडियो अच्छी लगी फ्रेंड तो दबा के लाइक और शेयर जरूर करेंगे। Thank you.